वेल्कम बैक टू वेश्टिक फॉर लेक्चर नमबर फाइव जी फ्रेंड्स इस लेक्चर में मैं आपको बताऊंगा कि हम अपने वेब पेज के अंदर कोई भी पिक्चर जो है उसको कैसे इंग्लिउड कर सकते हैं तो सबसे पहले हम अपना पेजिक स्ट्रक्चर क्रिइड करते हैं जो हमारे पास है अब इसको हम इसका टाइटल चेंग कर देते हैं टाइटल अब हम इसका रखते हैं कि इमिज इंक्ल्यूजन रख लें कुछ भी रख लें अब दो इंग्विश मेरी तरही अच्छी नहीं है और जलतियां हो सकती है चले हम क्या करते हैं इसको पहले सेफ करते हैं और इसका इमिज चलें इसको मैं सीवी इसका नेम देता हूं सीवी.html क्योंकि हम एक सीवी बनाने की ट्राइब करेंगे और वह यह आपको मैं एक्जाम्पल गताऊंगा सेव गिया तो जी यह कलर चेंज होगे इसमें हमारी फाइल जो है वह सेव हो गई है चले अब हमने पिक्चर जो तो उसके स्पेलिंग होते है हमारे पास I M A G E S और जो बाई मेसजिज करते हैं चैटिंग करते हैं और जो भी मेसजिज चैटिंग करने वाले भाईयों को सारा पता होगा या वैनों को कि I M G यह इमज्ज का शॉर्ट सम हम लिखते हैं मेसजिज के अंदर ताके कि टाइम वेस्ट नाव बात चिल्दी हो जया स्थार्ट से इसी चीज़क आम लेकर स्षार्ट करना कोई भी टैग आपके पास होता है सको स्टार्ट करते हैं ट का है यासे हैं उसको क्लोज करते हैं अ derechos जैंसे और f बुका था कि जो भी tag इंड टाइग भी होता है जैसे कि अगर हैडिंग था एच भान को हम स्टारट करते थे ख लोर्ज भी करते थे इसप़र हें यहां हमारे पास आइंस है आइन यह फ्रहों तो इसको हमने इस तरह close करेंगे अगर हम बाखी रूत को देखें तो ये फिर इस तरह हम close करेंगे ना लिकन यहां पे न एक मसला है वही है कि कुछ टेग होते हैं जो self closing होते हैं एक ही जगा से start होते हैं उसी जगा पर end हो जाते हैं उनका जो ये forward slash होती है ये वली ये ये नए टैग में जाके closing tag निलगाना पड़ता उसको उसी जो starting tag होता है उसी came to पर forward slash लगा कि हाँ क्या कर जाते हैं close कर जाते हैं अब हमारे पास हमने यह self closing tag है image अब हमने image को include करने है अब देखें जैसे हमारे पास हमने दूद के अंदर हम क्या करते हैं G今 दूद के अंदर जो झड़े हमने बर्गर घान कुछार है bear em a जि हमें चिकन-चाइए एक वह जिया करते हैं बर्गर छाए एक लुग वह शारी क्या चीज़ है ने में तो बर्गर है बाती चीज़िस के अंदर डल रही है वह मोफे इनके , इंकरीभी वह我们 होते है इसारीऊ इमीज होती है मैं था आद के हैं इसके इनकष Ilर मैं क्ने इस उस सब्सक्राइब से पहले जो पिक्चर हम इसके अंदर इंकल्यूड करना चाह रहे हैं उस पिक्चर का सोर्स क्या है वही फिर चैटिंग वाली बात सोर्स के स्पैलिंग तो यह होते हैं लेकर हम इसको शॉर्ट फॉर्म करके ऐसार सी लिखेंगे ठीक है सोर्स के हमारे पास equal to double quotes डालेंगे इसके नदर जो भी पिक्चर का सोर्स होगा वह हम लिखते हैंगे अब सोर्स का मतलब क्या है सो इसका मतलब यह है कि आपकी पिक्चर का नेम किया है, आपकी पिक्चर का नेम और उसकी एक्स्टेंशन, उसकी एक्स्टेंशन किया है, ठीक है, वह आपके पास क्या हो सकती है, PNG हो सकती है, JPG हो सकती है, कुछ भी हो सकती है, ठीक है, तो कोई भी आपकी उसकी एक्स्टें बाग का भी होता है कि internet बहुत स्लो होता है आपने देखा होगा कि picture की बज़ाए वहाँ पे कोई एक word सा लिखा रहा होता है तो वह picture का उस image का alternative होता है तो alternative को भी हम short करके alt लिख देंगे alt और equal to कर देंगे कोई भी for example अब जैसे हम CV की मैंने आपको assignment भी देनी था कि आपकी heading की और picture की दरा practice हो जाए तो यह CV हमने यहाँ लिखा कि यह जनाब हमारे पास CV है ठीक हो गया तो अगर पिक्चर नहीं आएगी ना तो यह CV जो है यह आजेगी अब मैं कहता हूं मैं इसको यहाँ पे save कर देता हूं अब save करके मैं अपने फॉल्डर में जाता हूं जहां पर हमने यह चीवें रखी हुएं डेस्क टॉप पर जाके हमने फॉल्डर रखा था वेश्टेप का इसके मेरी यह रापका सीवी का तो हम इस CV वाले को हम रन कर देते हैं अब रन करने के बाद आपको यहां पर नदर आएगा कि सिरफ और सिरफ यहां पर पिक्चर नहीं आरी यहां पर वो जो हमने आर्ट दिया था ना वह आ रहा है सीवी लेका साथ में छोटा से पिक्चर का साइंड बनाओ कि पिक्चर हमने उसको दी नहीं है आप में आपको कहता हूं कि जाओ जी वहां से ना एक बोतल पकड़ कर लें अब आप मैं बताते हैं नहीं कि वहां काहां पर भी है तो यह हमने पूरा सूर्स उसको देने अब देखें हमारे पास जो हमारी फाइल बढ़ी है वो यह बढ़ी है अब क्या है अब जो पी चीछ इसकी अन्दर आपने शामल करनी है तो उसको इस फाइल के साथ बढ़ा होना चाहिए बलकुल करीब तो यहां पर मैंने इंटरनेट से एक पिक्चर ली है उसको मैं गरा इंकल्यूड कर रहा हूँ यह पता नहीं भाई साथ कौन से इंडिया से है मेरे ख्याल से यह मैंने गूगल से पिक्चर उठाई है क्योंकि यही आप लोगों की इसाइनमेंट है आपने हैडिंग्स का इसमें जैसे अब्जेक इस तरह कि आपने कोई भी अपने पास से पिक्चर ले ले नहीं है और आपने क्या हणा है उसकी असाइनवर यह वीडियो यहां पर चॉप करके इसके अंदर से यह पिक्चर कर लेनी है अगर यह बनाने हैं रहों यह पिक्चर में इनकल्यूड करने जारों अपने वेब प के या पेस्ट कर देता हूं तो कॉपी करके यहां पर पेस्ट किया यह मारे पास आप देखें यह पेज्ट कि इसके अंदर या मारे पास ठेंचर proceso मैं नेम जबाई चैन्ज कर देता हूं आँений को और ताइब इसकी PNG लॉटी तो हमने रख करना हैं यहां पर है यहां पे जो फिक्टर के दी डिये और वाहम पर दैखा दाइब होती है तो हमें अगर के और आप मैं याद रखने हैं को यह के सैंस्टी पहता है मेरा पी खराब हो गया है कीबोर्ड का चले मैं इसको सेट करके ठीक है जी तो हमारी जो टाइप है और एक्स्टेंशन है वो पी एंजी अब देखें अब हमारा टैग बिल्कुल कम्प्लीट हो गया हम इसको सेव करते हैं इधर आए हम यहां पे हमने पेज को रिलोड किया हमा है और कुछ भी नहीं क्योंकि पिक्चर का साइथ बहुत बड़ा सरह है इसलिए पूरे वेब पेज पे आ गई है इसका मतलब यह नहीं कि आपने इस तरह की कोई भी चीज बनानी तो इसकी पिक्चर अप्लोड कर लेनी है और यह आपको बताता चलो यह मेरी पिक्चर नही देखते हैं तो आप कंट्रोल यूग करें और इसका आपको देखें यह सारा कोचिस में है बाकी सारा स्ट्रक्चर है बेसिक यह एक चीज हमने नहीं डाली है तो यह पिक्चर का नेम है यह टाइप है यह उसका आल्ट्रिनिटिव है तो यह ही आपकी एसाइनमेंट भी है और पिक्चर लगानी आपने और हैडिंग की आपने प्रैक्टिस करनी है यहां पर मैं इस वीडियो को रोग रहा हूं तो थैंक यू वेरी मुच फॉर वाचिंग स्टेक नेक्टर फॉर लेक्चर नमबर 6 थैंक यू वेरी मुच